हेलो नमस्कार दोस्तों, BHARSHVA ACADEMY में आपका स्वागत है। और सबसे पहले हम लोग ये जान लेते हैं कि आज की इस क्लास में हम लोग क्या देखेंगे। तो आज की इस क्लास में हम लोग Set-1 करने वाले हैं 2020 का। और मैं आपको बता दूं कि जो स्टूडेंट 2023 बोर्ड एग्जाम क्लास 8 का प्रिपरेशन कर रहे हैं वो इस वीडियो को देख सकते हैं। साथ ही मैं आपको jac board exam 2023 का Playlist आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वाले वीडियो को देख सकते हैं। ये भी एक वीडियो उसी प्रकार से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वाला, तो इसमें भी जो क्वेश्चन पूछा जाएगा वो आपका एग्ज़ाम में आने का हाई चांसेस है, मतलब बहुत ज़्यादा चांसेस है। तो आपको मैं सजेस्ट करूँगा कि आप जो भी क्वेश्चन मैं करवा रहा हूँ उसका आंसर आप नोट डाउन कर लो अपने कॉपी में, और बाकी जो नोट डाउन नहीं करना चाहते वो वेबसाइट पे जाके इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका पीडीएफ मिल जाएगा। चलिए अब हम लोग क्लासेस स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहला हमारा क्वेश्चन है, और आज के ये क्वेश्चन हमारा सामाजिक विज्ञान Set-1 2020 का है। और इम्पोर्टेंट किस एग्जाम के लिए है? 2023 एग्जाम के लिए। ठीक है, क्वेश्चन पेपर किस टाइम का है? तो 2020 का मॉडल क्वेश्चन Set-1 है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ देखिए सामाजिक विज्ञान विषय है आपका कक्षा 8 लिखा हुआ है। ठीक है, ये सब कितना नंबर का है? ये 20 नंबर का है। लेकिन आपका जो बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन आएगा वो तो आएगा 80 नंबर का, मतलब 80 नंबर का। ठीक है, तो उसमें आपका 40 क्वेश्चन रहेगा। यहाँ पर 20 क्वेश्चन मैं आपको प्रोवाइड कर, करवा रहा हूँ। ये सब आपका पुराना मॉडल क्वेश्चन पेपर है। ठीक है, अभी तक जैक बोर्ड द्वारा 2023 का बोर्ड एग्जाम के लिए मॉडल पेपर जारी नहीं किया गया है। अगर जैसे ही जारी हो जाती है उसका भी वीडियो आपको बहुत जल्दी मिल जाएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख लो, ताकि जो भी वीडियो आए जल्दी से आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। ठीक है, अब यहाँ पर ही हम लोग पहला क्वेश्चन अटेंड करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत में पहली जनगणना कब शुरू हुई थी? बहुत अच्छी क्वेश्चन है। स्वतंत्र भारत में पहली जनगणना कब शुरू हुई थी? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? 1951। अब एक लॉजिक भी आ, आप लगाते ना तो इसका आंसर बता पाते, क्योंकि 1947 में आपका भारत आज़ाद हुआ था। ठीक है, हमारा भारत आज़ाद हुआ था। अब यहाँ पर 1950 में इसका संविधान बना। ठीक है, गणतंत्र दिवस जिसको मनाते हैं 26 जनवरी 1950 को, और ये 15 अगस्त 1947 को हमारा देश आज़ाद हुआ। यहाँ पर 1951 जो है उसमें क्या हुआ था? पहली जनगणना शुरू हुई थी। ठीक है, तो यहाँ पर जब भी क्वेश्चन आए कि पहली जनगणना कब शुरू हुई थी स्वतंत्र भारत में, आज़ाद भारत में, तो आपका क्या आंसर हो जाना चाहिए? 1951, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। ठीक है, यहाँ देखिए 2 नंबर क्वेश्चन है, ईस्ट इंडिया कंपनी किस महादेश की कंपनी थी? ईस्ट इंडिया कंपनी किस महादेश की कंपनी थी?
यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? यूरोप। ठीक है, ईस्ट इंडिया कंपनी किस महादेश की कंपनी थी? तो यूरोप। ये आंसर आप बिल्कुल नोट डाउन कर लो क्योंकि सब के सब क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, और देखिए ज़रूरी नहीं है कि आपको चारों का ऑप्शन लिखना ज़रूरी है, बस क्वेश्चन नोट करो और आंसर नोट करो, उत्तर लिखो, नोट करो। ठीक है, यहाँ पर एक क्वेश्चन है, प्लासी का युद्ध कब हुआ? प्लासी का युद्ध जो है वो कब हुआ? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी। ठीक है, इसको नोट करते जाना आप। हाँ चलिए चार नंबर क्वेश्चन, ये भी क्वेश्चन बहुत बार आया हुआ है। भारत में पहली चाय बागान, पहला चाय बागान कहाँ लगाया गया? भारत में पहला चाय बागान कहाँ लगाया? बहुत लोगों को इसका आंसर मालूम है क्योंकि जो लोग पीछे वाला वीडियो देखे होंगे ना उसमें भी ये क्वेश्चन था। असम, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। ठीक है, देखिए यहाँ पर ही पाँच नंबर क्वेश्चन है। पाँच नंबर क्वेश्चन आपका ये है, झारखंड को के किस महान नायक का जन्म पंद्रह नवंबर अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी को उलीहातू नामक गांव में हुआ था? उलीहातू नामक गांव में किस महानायक का जन्म पंद्रह नवंबर उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी को हुआ था? बताइए इसका आंसर क्या होगा? पाँच का आंसर क्या होगा? इसका आंसर क्या हो जाएगा? बिरसा मुंडा, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। इसमें ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर ज़्यादा ही नोटिफिकेशन डिस्टर्ब कर रहे थे इसलिए मैंने तो इस वीडियो को रोक दिया था। ठीक है, अब देखिए भारत में पहली सूती कपड़ा मिल अठारह सौ चौवन ईस्वी में कहाँ स्थापित हुई? भारत में पहली सूती मिल अठारह सौ चौवन ईस्वी में कहाँ स्थापित हुई? इसका आंसर क्या हो जाएगा? छः नंबर क्वेश्चन है। चलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? मुंबई, मुंबई। ठीक है, लेकिन अगर आपको ये सॉरी इसमें एक और बात मैं आपको बता दूं, भारत में पहली सूती कपड़ा मिल, आधुनिक सूती कपड़ा मिल स्थापित हुआ था मुंबई में अठारह सौ चौवन ईस्वी में, और अठारह सौ अठारह ईस्वी में कोलकाता में भी सूती में कपड़ा मिल चालू हुआ था। ठीक है, ये भी आपको याद रखना है, मतलब बंगाल भी आंसर हो सकता था, लेकिन यहाँ पर क्या बोला है, पहली सूती मिल अठारह सौ चौवन जब बोल रहा है ना, तो अठारह सौ चौवन में कहाँ हुआ था? बम्बई में, और अठारह सौ अठारह रहे तो वो कहाँ लगाइएगा आप? बंगाल। ठीक है, ये चीज़ को याद रखिएगा आप। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर कौन था? बहुत अच्छा क्वेश्चन, ये भी क्वेश्चन आया था, आप लोग को आंसर मालूम होगा इसका। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर कौन था? ऑप्शन बी सही हो जाएगा। देखिए तो लॉर्ड कैनिंग। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। चलिए अठा आठ नंबर क्वेश्चन है, अंग्रेज ने बंगाल का विभाजन कब किया? अंग्रेज ने बंगाल का विभाजन कब किया? इसका आंसर क्या हो जाएगा? उन्नीस सौ पाँच। उन्नीस सौ पाँच में अंग्रेज ने बंगाल का विभाजन किया था। ठीक है, इनमें से नवीकरणीय संसाधन का उदाहरण है। और जो लोग पीछे वाला वीडियो देखे तो उसका उस वो लोग को इसका आंसर मालूम होगा, फटाफट बता दीजिए आप लोग, इनमें से कौन नवीकरणीय संसाधन का उदाहरण है? ठीक है, नाइन नंबर का आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी सही हो जाएगा, जल, वाटर नवीकरणीय संसाधन का उदाहरण है। नवीकरणीय संसाधन का मतलब क्या होता है? जो तुरंत मिल जाए आपको। एक बात बताइए, पेट्रोल आपको तुरंत मिलेगा? नहीं। अगर आज उसको ख़त्म कर देते हैं हम लोग तो उसको फिर से उपजाने में कितना समय लग सकता है हमको। कोयला भी वही काम करेगा, फिर प्राकृतिक गैस भी वही है, तो जल जो है वाटर तो आपको हर जगह मिल जाता है। चलिए आगे देख लेते हैं, दस नंबर क्वेश्चन क्या है। दस नंबर क्वेश्चन है, कपास की खेती किस मिट्टी में होती है? गुड क्वेश्चन, कपास की खेती किस मिट्टी में होती है? ऑप्शन याद कर लीजिए, काली मृदा, या उत्तर लिख लीजिए काली मृदा, ठीक है, काली मिट्टी। ग्यारह नंबर, जल ग्रह किसे कहते हैं? जल ग्रह किसे कहते हैं? पृथ्वी को। पृथ्वी क्या है? जल ग्रह है। नील नीला ग्रह किसको कहते हैं? पृथ्वी को। क्यों? क्योंकि पृथ्वी पर ज़्यादा पानी पाया जाता है। ऑप्शन सी सही हो जाएगा, नोट कीजिए आप। चलिए यहाँ देखिए, तिलिया डैम किस राज्य में स्थित है? तिलिया डैम किस राज्य में स्थित है? बारह नंबर का आंसर क्या होगा? देखिए अगर आपको आंसर पहले मालूम रह रहा है ना, कमेंट में जाइए, बारह का क्या आंसर होगा वो करके सेंड कर दीजिए। पता तो चलना चाहिए कि इस बच्चे को इतना आंसर मालूम था क्या। चलिए तो बता दीजिए आंसर क्या हो जाएगा। तिलिया डैम किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन बी सही हो जाएगा, झारखंड। तेरह नंबर क्वेश्चन क्या है? झारखंड में तांबा उद्योग कहाँ स्थित है? गुड, झारखंड में तांबा उद्योग कहाँ स्थित है? इसका आंसर बताइए फटाफट। ऑप्शन सी घाटशिला, ठीक है। यहाँ पर देखिए चौदह नंबर क्वेश्चन क्या है? डॉक्टर बी आर अंबेडकर का जन्म किस राज्य में हुआ था? डॉक्टर बी आर अंबेडकर का जन्म किस राज्य में हुआ था? इसको चलिए, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म किस राज्य में हुआ था? इसका आंसर क्या होगा? महाराष्ट्र या मुंबई भी ऑप्शन रहे ना तो मुंबई को टिक कीजिएगा, ठीक है। महाराष्ट्र का ही मुंबई भी डाल देता है, ठीक है। यहाँ पर देखिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन क्या है? भारत में महिलाओं को वोट देने का न्यूनतम उम्र निर्धारित है। अब फटाफट जो लोग पीछे वाला वीडियो देखे उसका वो लोग आंसर तो बता देंगे, जल्दी बता दीजिए अगर नहीं बताएं तो। अठारह वर्ष, ये उस समय भी हम बताए थे कि अठारह वर्ष वोट डालने का न्यूनतम उम्र क्या है? अठारह वर्ष, महिला हो या पुरुष, ठीक है। अगर यहाँ महिला की जगह पुरुष भी डाल देना, पूछे कि वोट डालने का न्यूनतम उम्र क्या है, कम से कम उम्र क्या है, तो अठारह वर्ष डाल दीजिएगा, ठीक है, अठारह वर्ष ठीक कर दीजिएगा। यहाँ देखिए सोलह नंबर क्वेश्चन क्या है? झारखंड विधानसभा का चुनाव कितने वर्षों के बाद होता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। झारखंड में जो विधानसभा का चुनाव होता है वो कितने वर्षों के, कितने सालों के बाद होता है? आप लोग के लैंग्वेज में कितने सालों के बाद होता है? पाँच साल के बाद। ऑप्शन बी पाँच वर्ष, ठीक है। सत्रह नंबर क्वेश्चन देखिए क्या है? झारखंड को कितने लोकसभा क्षेत्रों में विभाजित किया गया है? झारखंड को कितने लोकसभा क्षेत्रों में विभाजित किया गया है? चौदह। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। भारत का शीर्ष अदालत शीर्ष अदालत सर्वोच्च न्यायालय कहाँ स्थित है? मतलब सुप्रीम कोर्ट कहाँ स्थित है? भारत में सुप्रीम कोर्ट कहाँ स्थित है? ठीक है, और सुप्रीम कोर्ट क्या होता है? सबसे बड़ा न्यायालय होता है ना, कहाँ स्थित है बताइए तो? सर्वोच्च, उच्च, उच्च न्यायालय किसको बोलते हैं? हाई कोर्ट को। और सर्वोच्च सुप्रीम कोर्ट कहाँ स्थित है भारत में? शीर्ष अदालत कहाँ स्थित है? अठारह का ऑप्शन ए दिल्ली। भारत की राजधानी कहाँ है? दिल्ली। ठीक, अगर ऐसा भी क्वेश्चन है तो आप ठीक कर सकते हैं। ए मालिक तेरे बंदे हम कविता किसने लिखी? उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, ए मालिक तेरे बंदे हम कविता किसने लिखी? इसका आंसर क्या हो जाएगा? भरत व्यास। उन्नीस का ऑप्शन सी सही हो जाएगा, भरत व्यास। ठीक है, यहाँ देखिए यो यहाँ पर बहुत अच्छा क्वेश्चन है बीस नंबर, योगासन किस अवस्था में करना चाहिए? बालावस्था, युवावस्था, वृद्धावस्था, इनमें सभी अवस्था में। तो योगा तो आप किसी में भी कीजिए, बहुत अच्छा फायदा करेगा, मतलब ऑप्शन डी सही हो जाएगा, सभी अवस्था में कीजिए, इन सभी अवस्था में कीजिए। ठीक है, तो ये आपका बीस क्वेश्चन था आज का। ठीक है, ये क्लास यहाँ पर ही ख़त्म हो रहा है। और अपने दोस्तों को बताइए, जो दोस्त आपकी अभी तक मतलब तैयारी नहीं कर रहे या ट्यूशन भी पढ़ रहे लेकिन वहाँ पर क्वेश्चन मॉडल सेट से तैयारी नहीं करवाया जा रही, तो दोस्तों को ये वीडियो सेंड कर दीजिए कि भाई तुम भी देख लो, ताकि एग्जाम में मेरा भी मदद कर देना। ठीक है, अब देखिए जब दोस्त आपका जानेगा ही नहीं तो वो कैसे मदद कर पाएगा। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कीजिए हम ये कंटेंट आपको किस प्रकार का लग रहा है, जो हम आपको वीडियो बना कर दे रहे हैं इससे आपको कोई बेनिफिट हो रहा है या नहीं। हमें भी मोटिवेशन तभी मिलेगा जब आपको कुछ बेनिफिट होगा, नहीं तो हम किसी और क्ला, क्लासेस में किसी और चीज़ टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाएंगे। ठीक है, तो देखिए आपको जो वीडियो, जो टॉपिक पे वीडियो चाहिए वो आप एक बार नीचे कमेंट कर सकते हो, उसके लिए मैं बना दूंगा video. Thank you for watching this video and visit this channel. अगर आप चाहते हो मॉडल क्वेश्चन पेपर जो भी डाउनलोड करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाकर डाउनलोड कर लीजिए। Thank you.